बिना किजी भूमिगा के मैं चार पंक्तिया पढ़ता हूं कि तुम लिखना इश्क महपत को मैं इसको प्रेम प्रियाड लिखूंगा तुम लिखना इश्क महपत को मैं इसको प्रेम प्रियाड लिखूंगा तुम करना जिक्र जुदाई का, मैं इसको ब्रह का बाण लिखूंगा तुम लिखना लेला मजनु को, मैं रादा के संगस्याम लिखूंगा और तुम लिखना बहुत तिक दुनिया को, मैं तो गीता का ग्यान रहूँ एक गजलिक मतलद देखिएगा कि, सुख का क्या है, यार भला ये आता जाता रहता है दुख तो अपना साती है, ये साथ निवाता रहता है भटके अर्जुन को समझाने गीता ग्यान सुनाया था दादा आपकी उपस्तिती को पढ़ाम भटके अर्जुन को समझाने गीता ग्यान सुनाया था बक्त रहे ये तुम भी समझो, वो ये समझाता रहता है और प्रेम की बात हो रही थी भगवान कृष्ण मैं बड़ा सौबा की सालिव में लड़ू गोपाल जी की सेवा करता हूँ मेरे लिए तो प्रदे दिन सब होता है उनका जनम दिन जैसे आप लोग शायद कुछ लोग जनवाश्ट में मनाते हैं तो प्रदे दिन उनको इश्णान कराना भोजन कराना में देन एक दिन चर्या का एक हिस्सा है कि प्रेम की खातिर गौला बनकर रख अद्रों पर बंसी को चक्र चलाने बाला काना राग बजाता रहता है प्रेम की खातिर रकदरों पे बंसी को चक्र चलाने बाला काना राग बजाता रहता है और शेर सुने की धीरे शेर सुने की दूर्त सवा में जम्मन से क्रिष्णा क्रिष्णा चिलाती है यहाँ एक क्रिष्णा द्रोपती के लिए एक कृष्ण के लिए द्रोपती का भी नाम कृष्णा है कि धूर्त सवा में जम्मन से कृष्णा कृष्णा चिल लाती है दुष्ट दुशाशन हार गया वो चीर बढ़ाता रहता है और धनकी चाहत खत्मन होती चैन भला कैसे मिलता यह हम सब की परिष्टिती ऐसी है कि धनक की चाहत खत्मन होती सब चाहते कि जीवन में शांति आजाए कि धनकी चाहत खत्मन होती चैन भला कैसे मिलता हम लालच में आजाते हैं लोग लबाता रहता है और यह सच्छा शेर सुने कि धीरे-धीरे यार समय का पहिया अपनी चाल चले धीरे धीरे यार समय का पहिया अपनी चाल चले हम तो बस कटपुतली हैं कोई और चलाता रहता है हम तो बस कटपुतली हैं कोई और चलाता रहता है और मक्ते का शिर देखे कि जीत भला कैसे सकते हो उसकी सत्ता के आगे उसके हाथ में चाबी है वो चाल बढ़ाता रहता है उसके हाथ में चाबी है वो चाल बढ़ाता रहता है